UFC 293 ये कार्ड इस साल का one of the worst card है, जिधर मेन इवेंट और शायद से को मेन इवेंट को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी तीनों फाइट्स मेन कार्ड में रहना डिजर्व नहीं करती हैं। क्लियरली इस कार्ड के बारे में हम देख सकते हैं कि UFC 293 कंप्लीटली रन कर रहा है Israel Adesanya के ऊपर। अब क्योंकि ये कार्ड बहुत वीक कार्ड है तो इस प्रिडिक्शन वीडियो को स्टार्ट करते हैं UFC 293 की main event fight middleweight champion Israel Adesanya versus Sean Strickland से। टू बी ऑनेस्ट फाइट से ज्यादा मैं कल के लिए एक्साइटेड हूं, क्योंकि कल होने वाली है प्रेस कॉन्फ्रेंस और जब लास्ट टाइम Israel Adesanya और Sean Strickland एक साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में थे तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस देखने में बहुत मजा आया था। बट अगर हम इस फाइट की बात करें तो ये फाइट Sean Strickland के लिए बहुत मुश्किल होने वाली है और Sean Strickland को इस फाइट में अगर कुछ भी सिग्निफिकेंट थ्रो करना है तो फिर उसको अपने डिस्टेंस को क्लोज करना होगा। पर प्रॉब्लम इधर ये है कि Sean Strickland का स्टांस एक काफी अपराइट स्टांस है और ये स्टांस बहुत बैडली मैच करता है Israel Adesanya के स्टांस से। इस फाइट में Israel Adesanya अपनी हाइट और रीच की पूरी एडवांटेज लेने वाला है, जिधर वो Sean Strickland को डिस्टेंस को ही क्लोज करने नहीं देगा। Sean Strickland काफी अपराइट खड़ा होता है, जिसकी वजह से उसको लेग किक्स को डिफेंड करने में बहुत मुश्किल होगी। और Israel Adesanya के बारे में हम सब जानते हैं कि इस पूरी डिवीजन में Israel Adesanya से बेटर लेग किक्स और कोई थ्रो नहीं करता। जब भी Sean Strickland अपने डिस्टेंस को क्लोज करने लगेगा तो I think Israel Adesanya leg kicks और जैब्स को थ्रो करेगा और एकदम से मूव कर जाएगा, जिसकी वजह से Sean Strickland को फिर से रीसेट होना पड़ेगा। अब एलेक्स परेरा की फाइट में हमने देखा था कि Sean Strickland बिना अपने ब्रेन को यूज किए हुए कंप्लीटली फॉरवर्ड मूव करने लग पड़ा और अगर सेम ऐसा उसने Israel Adesanya के अगेंस्ट किया तो मुझे लगता है कि आउटकम सेम होने वाली है। अगर Adesanya ने बहुत ज्यादा लेग किक्स को थ्रो कर दिया तो just like Paulo Costa Adesanya इस फाइट में भी देखेगा कि वो बीच में एक हेड किक को थ्रो करे। काफी टाइम मैंने देखा है कि जब Sean Strickland का ओपोनेंट किक को थ्रो करता है तब Sean Strickland अपने गार्ड को ड्रॉप डाउन कर देता है। तो अगर इस फाइट में Adesanya ने स्टार्टिंग ऑफ द राउंड्स में Sean Strickland की लेग को टारगेट किया तो कुछ ही टाइम के बाद ऑटोमेटिकली Sean Strickland के हैंड्स ड्रॉप डाउन होने वाले हैं और फिर मे बी Adesanya लेग किक को फेक करके हेड किक थ्रो कर सकता है। अगर हम Sean Strickland की बात करें तो I think Sean Strickland इस फाइट को थ्री वे से जीत सकता है, जिधर सबसे पहले जो मोस्ट कॉमन, जिधर सारे अंडरडॉग्स के बारे में यही बोला जाता है कि उनके पास एक पंचर्स चांस है, तो Sean Strickland के पास भी ये चांस है कि वो समहाउ Israel Adesanya को कैच करके बुरी तरह से हर्ट कर दे और फिर उसके बाद नॉकआउट कर दे। इसकी पॉसिबिलिटी बहुत कम है, बट ये चांस हमेशा फाइटर्स के पास रहता है। दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि Sean Strickland इस फाइट को थ्री राउंड्स के बाद ले जाए ताकि वो अपने प्रेशर से Israel Adesanya को एग्जॉस्ट कर दे, जस्ट लाइक उसने अबुस मैगोमेडोव के अगेंस्ट किया था। और अगर Sean Strickland पहले की तीन राउंड सर्वाइव कर लेता है और फोर्थ और फिफ्थ राउंड में अगर उसके पास स्टेमिना बचता है तो वो अपने प्रेशर और हाई आउटपुट से Israel Adesanya को नॉकआउट कर सकता है। अब इसके बाद अगर हम थर्ड चांस की बात करें तो I think ये थर्ड चांस बहुत इफेक्टिव हो सकता है, बट इसके लिए Sean Strickland को अपने फाइट आईक्यू को यूज करना पड़ेगा। I think अगर Sean Strickland इस फाइट को जीतना चाहता है तो फिर उसे ग्रैपलिंग करनी होगी।
वो सेम एलेक्स परेरा की फाइट की तरह ये फाइट नहीं कर सकता, क्योंकि अगर Sean Strickland ने इस फाइट में ग्रैपलिंग नहीं की तो Sean Strickland का जीतना बहुत मुश्किल होगा। Sean Strickland के इंटरव्यूज में मैंने देखा कि Sean Strickland ये बोल रहा है कि वो काफी ज्यादा ग्रैपलिंग की ट्रेनिंग कर रहा है, बट फाइट में उसे नहीं लगता कि वो अपनी ग्रैपलिंग को यूज करेगा। I think इस फाइट में अगर Sean Strickland Israel Adesanya को किसी भी तरह से ग्राउंड में लेके चल जाए तो Sean Strickland Adesanya को सबमिट भी कर सकता है। फ्यू टाइम्स जब भी Israel Adesanya ग्राउंड में गया है तो ये चीज बहुत ज्यादा नोटिस करने वाली है कि वो हमेशा ही अपनी नेक को ओपन रखता है। बट इधर भी एक प्रॉब्लम है और वो प्रॉब्लम ये है कि काफी फाइटर्स ने ट्राई किया है Israel Adesanya को ग्राउंड में लेके जाने का, like Robert Whittaker, Paulo Costa या फिर Marvin Vettori, but most of the time वो सारे ही फाइटर्स ने स्ट्रगल की है अदेसान्या पर डिस्टेंस को क्लोज करने में। तो मुझे नहीं पता कि Sean Strickland उसके और अदेसान्या के बीच कैसे डिस्टेंस को क्लोज करेगा ताकि वो अदेसान्या को रेसल करके टेक डाउन कर सके। बट अगर Sean Strickland ने डिस्टेंस को क्लोज कर लिया तो सारी पॉसिबिलिटीज में से Sean Strickland के लिए Israel Adesanya को हराकर मिडिल वेट चैंपियन बनना सबसे इजी है। बट तब भी ऐसे होने के चांसेस बहुत कम है क्योंकि Israel Adesanya अपनी फीट में बहुत फास्ट है और वो किसी भी फाइटर को इतनी इजीली डिस्टेंस को क्लोज करने नहीं देता। मेरी ओपिनियन में अदेसान्या की लेग किक्स और जैब्स ही बहुत ज्यादा भारी पड़ने वाले हैं Sean Strickland के ऊपर, स्पेशली अगर वो सेम स्टांस से फाइट करता है। तो ओवरऑल इस फाइट में मेरी पिक है Israel Adesanya to win by knockout. But maybe ऐसा हो सकता है कि ये फाइट भी जेरेड कैननियर की फाइट की तरह एक बोरिंग फाइट बने। काफी लोग इस चीज को मेंशन नहीं कर रहे हैं कि एलेक्स परेरा की फाइट से पहले अदेसान्या की फाइट्स इतनी इंटरेस्टिंग नहीं जा रही थी और जब से अदेसान्या चैंपियन बना है मोस्टली उसकी फाइट्स डिसीजन विंस जा रही थी जो ऑडियंस को ज्यादा इंप्रेसिव नहीं लग रहा था। और अब बात करते हैं UFC 293 की को मेन इवेंट फाइट जो होने वाली है Tai Tuivasa versus Alexander Volkov के बीच। Tai Tuivasa अपनी दोनों फाइट्स हार के आ रहा है, वेरएज जब से वोल्कोव ने थोड़ा सा वेट गेन किया है उसने अपनी दोनों ही फाइट्स में नॉकआउट्स किए हैं। इस फाइट में क्लियर डिफरेंस है हाइट का, जिधर Tai Tuivasa को बहुत मुश्किल होगी कि वो अलेक्जेंडर वोल्कोव पर डिस्टेंस को क्लोज करके उसकी चिन को फाइंड करे जो काफी ऊपर होने वाली है पंच को कनेक्ट करके नॉकआउट करने के लिए। अलेक्जेंडर वोल्कोव इस फाइट को बहुत इजी बना सकता है अगर वो अपने डिस्टेंस को मेंटेन रखे और Tai Tuivasa की बॉक्सिंग रेंज में ना आए। अलेक्जेंडर वोल्कोव बहुत इजीली अपने डिस्टेंस को मेंटेन रखकर लेग किक्स और अपने पंचेस को थ्रो कर सकता है क्योंकि इस फाइट में उसके पास मैसिव रीच है। वेरएज दूसरी तरफ अगर हम बात करें Tai Tuivasa की, तो Tai Tuivasa को किसी भी तरह से फिगर आउट करना पड़ेगा कि वो अपने डिस्टेंस को क्लोज करके अलेक्जेंडर वोल्कोव पर क्लिंच करे और फिर उस पर बिग पंचेस को थ्रो करे। Alexander Volkov starting of the rounds में बहुत अच्छा करता है, बट जैसे जैसे फाइट प्रोग्रेस करती है अलेक्जेंडर वोल्कोव काफी ज्यादा मिस्टेक्स करने लग पड़ता है। डेरिक लुइस की फाइट में भी अलेक्जेंडर वोल्कोव इजीली जीत रहा था, बट जैसे जैसे फाइट आगे बढ़ती रही अलेक्जेंडर वोल्कोव ने अपने गार्ड को नीचे कर दिया और डेरिक लुइस ने उसे बिग पंच से नॉकआउट कर दिया था। एंड फॉर सम रीजन मुझे ऐसा लग रहा है कि Tai Tuivasa भी सेम करने वाला है। I think Tai Tuivasa किसी भी तरह से डिस्टेंस को क्लोज कर देगा और अपने बिग पंच को अलेक्जेंडर वोल्कोव की चिन पर कनेक्ट कर देगा।
और इसीलिए मैं मैसिव अंडरडॉग को पिक कर रहा हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि टाई टुइवासा इस फाइट को जीतने वाला है by knockout. So that's it for today guys, आज की फाइट वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।